हेलो प्यारे बच्चों, आज हम साइंस का Class 9th का practice paper सॉल्व करेंगे और एक्सप्लेन करेंगे। इस प्रश्न पत्र में तीन भाग हैं। भाग ए में 24 प्रश्न हैं, इनमें से किन्हीं 20 प्रश्नों के आपको उत्तर देने हैं और भाग बी में भी 24 प्रश्न हैं, इनमें से भी आपको किन्हीं 20 प्रश्नों के उत्तर देने हैं। भाग सी में 12 प्रश्न हैं और इनमें किन्हीं 10 प्रश्नों के उत्तर देने हैं। सभी प्रश्नों के समान अंक हैं और प्रत्येक प्रश्न जो है 0.8 मार्क्स का है, यानी कि 40 नंबर का हो गया question paper. Hindi English दोनों में है तो मैं आपको दोनों में ही बता दूंगा। तो पहले हम सेक्शन ए देख लेते हैं। इसमें भी आपको 20 क्वेश्चन करने हैं, ठीक है, 24 में से 20। क्वेश्चन नंबर 1 है, वात युक्त पेय में डैश विलेय होता है और डैश विलायक होता है, यानी in aerated water soda is a solute is dash and a solvent is. तो सॉल्यूट क्या होगा जो कि कम मात्रा में होगा और सॉल्वेंट जो ज़्यादा मात्रा में होगा, यानी इसका आंसर होगा बी, कार्बन डाइऑक्साइड और जल। ठीक है, दोनों में आंसर लगा देता हूं मैं, हिंदी में भी इंग्लिश में भी। कार्बन डाइऑक्साइड विलेय होगा और जल विलायक होगा, यानी सॉल्यूट होगा कार्बन डाइऑक्साइड और सॉल्वेंट इज वाटर। निम्नलिखित में से कौन एक समांगी मिश्रण है? पानी में नमक का घोल, पानी में मिट्टी का घोल, पानी और सोडियम सल्फेट का मिश्रण, ए और सी दोनों। So both A and C, D answer है इसका, दोनों में लगा दिया मैंने डी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 3, विलयन के कणों का आकार होता है तो 10.9 मीटर से कम, यानी कि बी आंसर है इसका। निम्नलिखित में से कौन रासायनिक परिवर्तन का एक उदाहरण है? कागज का काटना, पानी का जमना, मैग्नीशियम रिबन का जलना, कॉपर सल्फेट का पानी में घुलना। तो an example of a chemical change is burning of magnesium ribbon, C, magnesium का जलना, मैग्नीशियम रिबन का। हाल ही में निर्मित कौन सा मिश्रण टिंडल प्रभाव दिखाएगा? हाल ही में निर्मित पे ध्यान दीजिए आप, यानी कि ए और बी दोनों, डी है आंसर इसका, क्योंकि निलंबन के कण बाद में बैठ जाते हैं। अभी अगर हाथों हाथ ही बना हो तो फिर ये सही रहेगा, फिर इसमें टिंडल इफेक्ट दिखाई देगा। प्रत्येक कोशिका की विशेषता होती है, एक केंद्रक क्षेत्र या केंद्रक, कोशिका झिल्ली, कोशिका द्रव्य, तो तीनों ही होती हैं इसमें। तो इसका आंसर आएगा छठे का डी। डीएनए का मतलब होता है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल। हिंदी इंग्लिश दोनों में ही करवा देता हूँ। क्रोमेटिन पदार्थ बना होता है प्रोटीन, डीएनए, क्रोमोसोम, यानी ए है इसका आंसर, 1 और 2 दोनों से ही बना होता है, प्रोटीन और डीएनए दोनों से ही बना होता है। ठीक है, इसमें भी लगा दिया आंसर इंग्लिश मीडियम में भी। कोशिका शब्द सबसे पहले किसने इस्तेमाल किया? B Robert Hooke.
नेक्स्ट है, प्लाज्मा झिल्ली के द्वारा जल के अणुओं की गति क्या कहलाती है? ऑस्मोसिस यानी परासरण। ए है आंसर इसका। निम्नलिखित में से किस उत्तक में रिक्तिका उपस्थित नहीं होती? शीर्षस्थ विभज्योतक, अंतर्विष्ट विभज्योतक। डी है इसका आंसर, ए और बी दोनों, यानी एपिकल मेरिस्टम और intercalary meristem both. Answer is D, क्योंकि ये विभाजित होने वाले उत्तक हैं, इनमें रिक्तिका नहीं होती। निम्नलिखित एक जटिल उत्तक के घटक है, इनमें से कौन जीवित घटक होता है? Following are the component of a complex tissue, which among them is living in nature? Xylem parenchyma. D है इसका आंसर। नेक्स्ट 13, दिया गया चित्र किसी सरल स्थायी उत्तक को दर्शाता है, उसका कार्य क्या है? तो यह है पेरेन्काइमा और आमतौर पर भोजन का संग्रहण करता है। B, parenchyma generally store food. 14 है, कौन सा सरल स्थायी उत्तक कोशिका विभाजन नहीं करता? A collenchyma, B parenchyma, C aerenchyma, D sclerenchyma. The answer is D sclerenchyma. दिए गए आरेख में फर्स्ट, सेकंड और थर्ड की पहचान करें। तो फर्स्ट है पार्श्व विभज्योतक, सेकंड है अंतर्विष्ट विभज्योतक और थर्ड है शीर्षस्थ विभज्योतक। यानी इसका आंसर है डी। क्वेश्चन नंबर 15 का आंसर है डी। फर्स्ट है lateral meristem, second intercalary meristem, third है एपिकल मेरिस्टम। चाल की इकाई है, the unit of speed is metre per second. D. Next question, निम्नलिखित में से किस स्थिति में चली गई दूरी और विस्थापन का परिमाण समान है? In which of the following condition the distance moved and the magnitude of displacement are equal? यदि मोटरसाइकिल सीधी गति, सीधी सड़क पर गति कर रही हो, यदि किसी मोटरसाइकिल दौड़ में मोटरसाइकिल वृत्ताकार पथ पर गति कर रही हो, चंद्रमा पृथ्वी की परिक्रमा कर रहा हो और घड़ी का लोलक इधर उधर गति कर रहा है, तो इसका आंसर है ओनली वन। सी है इसका आंसर, सी ओनली वन। ठीक है, यानी कि यदि मोटरसाइकिल सीधी सड़क पर गति कर रही हो तो ये है इसका आंसर। निम्नलिखित में से कौन त्वरित गति का उदाहरण नहीं है? Which of the following is not an example of accelerated motion? मुक्त रूप से गिरती वस्तु, वृत्ताकार ट्रैक पर दौड़ता हुआ एथलीट, ढलान वाले पथ पर नीचे चलती ट्रॉली और स्थिर वेग से गतिमान बस। वेग स्थिर है तो त्वरण नहीं है, तो त्वरित नहीं हो रही है, यानी कि a bus moving with a constant velocity.
पर स्पीड सेम है तो फिर उसमें त्वरण नहीं हो रहा। उन्नीस से चार कारें ए बी सी डी एक सीधी सड़क पर चल रही हैं, जिनकी गति को उनकी दूरी समय ग्राफ में दिखाया गया। इन कारों की गति के लिए कौन सा कथन जो है वो सही है? ए कार सी सबसे धीमी है, बी कार डी सबसे तेज है, C car A car D से तेज है और डी कार डी जो है कार डी कार सी से धीमी है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि डी कार सबसे तेज है, तो इसका आंसर आ जाएगा B. Car D is the faster than all, और हिंदी में भी लगा देता हूँ, कार डी सभी से तेज है। यहाँ आप देख सकते हैं ना, कार जो डी है वो सबसे तेज चल रही है। किसी वस्तु के निम्नलिखित वेग समय ग्राफ में कौन सा ग्राफ शून्य त्वरण को दर्शाता है? तो सी वाला जो ग्राफ है, in the following velocity time graph of an object which graph shows zero acceleration, ये है जीरो एक्सेलरेशन वाला। जड़त्व माप होती है द्रव्यमान की, यानी inertia is the measure of mass, A आ जाएगा आंसर इसका। बल का मात्रक है newton, the SI unit of force is newton. एक अंतरिक्ष यान के प्रक्षेपण के दौरान उससे निकलने वाला प्रणोद उसके ऊपर उठने में मदद करता है, उसका कारण क्या है? यानी during launch of a space shuttle the thrust help in its uplifting, this is due to Newton की गति का तीसरा नियम के कारण, यानी सी, क्रिया प्रतिक्रिया। तो इसका आंसर हो जाएगा C, Newton third law of motion. गति का दूसरा नियम हमें किसकी माप देता है? गति का दूसरा नियम देता है हमें बल की माप, यानी सी फोर्स। इसका आंसर होगा सी फोर्स। तो इस तरह से आपने फर्स्ट पार्ट ए पार्ट किया। सेक्शन बी, इस भाग में 24 क्वेश्चन है, यानी क्रम संख्या 25 से 48 तक, और आपको 20 प्रश्नों के उत्तर देने हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 25 देखते हैं हम। एक संयोजी ऊतक और उसके कार्य का सही मिलान चुनिए। तो कंडरा है, कंडरा क्या करती है? मांसपेशियों को अस्थि से जोड़ती है और स्नायु दो अस्थियों को जोड़ता है। उपास्थिति अस्थियों की संधि को चिकना बनाती है और रुधिर हार्मोन पोषक तत्वों और गैसों का परिवहन करता है। तो इसका आंसर आएगा आपका 25 का डी। डी आंसर आप लिख लीजिए। 26 है, टिंचर आयोडीन मिश्रण है ठोस का द्रव में, सॉलिड एंड लिक्विड।
बी ठोस का द्रव में बी लिख लेते हैं, सॉलिड एंड लिक्विड। दी गई तालिका में कॉलम एक को कॉलम सेकंड से मिलान कीजिए, ठीक है। तो आयरन क्या है? मेटल है। सोडियम क्लोराइड क्या है? कंपाउंड है। सिलिकॉन क्या है? मेटलॉइड है। और कार्बन है नॉन मेटल। तो इसका आंसर आप देख लेते हैं, सत्ताईस का आंसर है ए। नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा कथन एक निलंबन के बारे में सही है? इसके कणों का आकार विलयन के कणों से छोटा होता है, यह प्रकृति में अस्थिर होता है, इसके कणों को भौतिक विधि द्वारा अलग किया जा सकता है। The part from the following statement which are true about suspension mixture. The particle size is less than particle of solution, it is unstable in nature, its particle can be separated by physical methods. यानी सेकंड और थर्ड ठीक है इसका, तो इसका आंसर क्या होगा? बी हो गया, तो बी पे टिक लगा देते हैं। निम्नलिखित में गलत मिलान है। ल्यूकोप्लास्ट स्टार्च तेल और प्रोटीन ग्रेन्यूल का संग्रहण ठीक है, ये क्रोमोप्लास्ट कोशिका को साफ रखें, क्लोरोप्लास्ट प्रकाश संश्लेषण करना, राइबोसोम्स प्रोटीन संश्लेषण, तो ये वाला गलत है क्रोमोप्लास्ट बी, यानी chromoplast keep the cell clean ये नहीं करता है। नेक्स्ट है, कौन सा कोशिका विभाजन वृद्धि के लिए उत्तरदायी होता है? समसूत्री विभाजन, अर्धसूत्री, दोनों, उपरोक्त में से कोई नहीं, तो ए है इसका आंसर, तीस का ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न संख्या इक्कीस, इकतीस से पैंतीस के लिए दो कथन दिए गए हैं, एक अभिकथन और दूसरा कारण। इन प्रश्नों के सही उत्तर का चयन नीचे दिए गए कोड ए बी सी डी से करें। ए तब देंगे जब ए और आर दोनों सत्य हैं, आर अभिकथन की सही व्याख्या है। बी तब आएगा आपका आंसर जब ए और आर दोनों सत्य हैं लेकिन आर अभिकथन की सही व्याख्या नहीं है। सी ए सत्य है लेकिन आर असत्य है। डी ए असत्य है लेकिन आर सत्य है। तो आप अभिकथन पढ़ लेते हैं। विलयन एक समांगी मिश्रण होता है, कारण विलयन की बनावट समान होती है। तो assertion a solution is a homogeneous mixture, reason solution has uniform composition throughout, ये दोनों ही राइट है और ये इसकी रीजन असर्शन की सही व्याख्या कर रहा था, तो इसका आंसर होगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है बत्तीस, अभिकथन चिकनी अंतर्द्रव्य जालिका एस ई आर जीवात जनन में मदद करती है, एस ई आर वसा अणु के निर्माण में सहायता करती है। यानी smooth endoplasmic reticulum helps in the membrane biogenesis, S E R help in the manufacturing of lipid molecule, दोनों ही ठीक हैं। और रीजन जो है, जो कारण है वो अभिकथन की सही व्याख्या करा, तो इसका आंसर भी होगा ए। थर्टी थ्री अभिकथन जड़ों के रेशे एपिडर्मल कोशिकाओं से बने होते हैं, ये राइट है। जड़ों के रेशे जल तथा खनिज का अवशोषण नहीं करते, ये रॉन्ग है, तो इसलिए इसका आंसर क्या होगा? सी, ये वाला गलत है, यानी ये राइट और ये गलत, तो आंसर क्या हो जाएगा? सी।
थर्टी फोर है, चाल एक अदिश राशि है, चाल का केवल परिमाण होता है। Speed is a scalar quantity, reason क्या है? स्पीड हैज मैग्नीट्यूड ओनली, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए, और ये इसकी व्याख्या भी सही कर रही है। थर्टी फाइव, फुटबॉल का जड़त्व समान आकार की पत्थर की बॉल से कम होता है, कारण है किसी वस्तु का जड़त्व उसके द्रव्यमान की माप होती है। Football has lesser inertia than a stone of the same size, reason क्या है? Inertia is the measure of mass of an object. दोनों राइट हैं, दोनों ही राइट हैं और ये इसकी सही व्याख्या भी कर रहा है। दिए गए चित्र में आरबीसी को विलियन एक्स में रखा गया है, विलियन एक्स की प्रकृति क्या हो सकती है? यानी ये फूल गया है तो विलियन क्या होगा? अल्पपरासरण दाबी या hypotonic solution. A, the correct answer is A. Thirty seven, Eukaryotic पादप कोशिका के आरेख का प्रेक्षण कीजिए, उसमें उल्लेख के एक्स वाई जेड अंगक को उसके कार्य से मिलान कीजिए। ठीक है, एक्स वाई जेड है तो हम देख लेते हैं एक्स क्या है। एक्स है इसमें प्लास्टिड यानी क्लोरोप्लास्ट है, तो एक्स का काम होगा सेकंड यानी परफॉर्म फोटोसिंथेसिस, तो इसका आंसर है सी, यानी एक्स तो फोटोसिंथेसिस करेगा और जेड है वो न्यूक्लियस है, जेड क्या है, हाँ जेड वैक्यूल है, तो जेड करेगा स्टोरेज और स्टोरेज है for solid for liquid content, और वाई, वाई जो है वो न्यूक्लियस है, वो वाई करेगा control all cellular process in the cell, यानी सी हमारा आंसर जो है वो सी हो गया। ठीक, कौन न्यूरॉन का भाग नहीं है? केंद्रक कोशिकाएँ ध्रुमिका synapse, which is not a part of a neuron, nucleus, cell body, dendrite और साइनेप्स। सिनेप्स जो है डी, ये है आंसर इसका। थर्टी नाइन, निम्न में से कौन से यौगिक का गुण नहीं है? तो इसमें है किसी यौगिक के संगठनों को सरल भौतिक विधियों द्वारा अलग नहीं किया जा सकता है, ये राइट है। एक यौगिक में विभिन्न तत्व एक निश्चित अनुपात में होते हैं, ये भी ठीक है। किसी यौगिक के गुणधर्म उसमें मौजूद तत्वों के गुणधर्म से पूर्णतः भिन्न होते हैं, ये भी ठीक है। एक यौगिक प्रकृति में विषमांगी होता है, ये रॉन्ग है। A compound is a heterogeneous nature, तो ये रॉन्ग है क्योंकि होमोजीनियस होता है कंपाउंड। एक छात्र ने पेशी ऊतक की स्लाइड का परीक्षण सूक्ष्मदर्शी से किया, उसकी संरचना बेलनाकार, धारीदार और प्रकृति में ऐच्छिक है। ये किस प्रकार का पेशी ऊतक है? A student observed a slide of muscular tissue under microscope which is cylindrical, stripped and voluntary nature, which type of muscular tissue is it? तो ये होगी रेखित पेशी सी, स्ट्रिएटेड मसल।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कपोल कोशिका किस प्रकार के एपिथेलियम ऊतक का भाग है? यह है स्क्वैमस, बी सल्की एपिथेलियम। निम्न में से कौन प्रोकैरियोटिक कोशिका में नहीं पाया जाता है? झिल्ली से बंधे हुए अंग, सी। मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल, यही प्रोकैरियोटिक कोशिका की पहचान है। निम्नलिखित में से बल के बारे में कौन सा सत्य है? एक असंतुलित बल वस्तु के आकार को बदल सकता है, ये राइट है। संतुलित बल किसी वस्तु की विरामावस्था या गति की अवस्था को बदल देता है, ये रॉन्ग है। संतुलित बल कोई त्वरण उत्पन्न नहीं करते हैं, ये भी राइट है। किसी वस्तु की गति को तेज करने के लिए संतुलित बल की आवश्यकता होती है, ये रॉन्ग है। तो पहला और तीसरा ठीक है इसका, यानी पहला unbalance force can change the shape of the body और तीसरा balance force do not produce any acceleration. तो आंसर होगा इसका B, first and third. DNA के क्रियात्मक खंड को कहते हैं gene. Functional segment of DNA are called gene B. Column एक में कोशिका के अंगक भागों का मिलान कॉलम एक में उनके कार्य से कीजिए। तो माइटोकॉन्ड्रिया का तो है एटीपी का निर्माण, ठीक है, राइबोसोम का है प्रोटीन का निर्माण, गोल्जी काय का है लाइसोसोम के निर्माण में मदद करना, और प्लास्टिड है पौधों पादप को स्वपोषी बनाते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर आ, आ जाएगा पेन फोर्टी फाइव वाले का आपका सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोशिका के अपशिष्ट निपटाने वाला तंत्र है lysosome, D. The waste disposal system of a cell is lysosome. दस के जी और बीस के जी की दो वस्तुएँ एक्स और वाई का वेग क्रमशः बीस मीटर पर सेकंड और फाइव मीटर पर सेकंड है। किस वस्तु का संवेग अधिक होगा? एक्स का। रीजन क्या है कि संवेग निकालेंगे टेन इंटू ट्वेंटी, पहली वस्तु का हो जाएगा दो सौ, ठीक है, और दूसरी का हो जाएगा ट्वेंटी इंटू फाइव यानी हंड्रेड, ठीक है। तो फिर पहली वाली का ज़्यादा होगा ना।
इसमें भी एक्स लगा दें। सड़क पर सीधी रेखा में चल रहे पाँच के जी के पहिए का वेग समय ग्राफ में दिया गया है। पहिए को विरामावस्था में लाने के लिए रोड द्वारा कितना बल लगेगा? तो एफ सिंपल सा तरीका है, F is equal to M V minus U upon T. तो एम इन्होंने दे रखा है फाइव, तो फाइव हो गया, वी में से यू चला गया, यानी कितना हो जाएगा, वी है इनका, अ, जीरो और जीरो माइनस ट्वेंटी, ठीक है, अपॉन आ गया टाइम, टाइम कितना है टेन, यानी हमारा आंसर आ गया जीरो में से ट्वेंटी का तो ट्वेंटी बचेगा, twenty into five hundred minus hundred upon ten, यानी आंसर आ जाएगा हमारा minus ten C. Section C, इस भाग में आपको क्रम संख्या फोर्टी नाइन से सिक्सटी तक के प्रश्न हैं, आपको किन्हीं दस प्रश्नों के उत्तर देने हैं और पहले दस किए गए प्रश्न ही जांचे जाएंगे। तो एक केस स्टडी टाइप के क्वेश्चन है, सोर्स बेस्ड क्वेश्चन, इसमें एक पैराग्राफ होगा। तो केस वन देख लेते हैं। किसी विलयन की सांद्रता उसकी प्रति इकाई आयतन या घोल के प्रति इकाई द्रव्यमान में मौजूद विलेय की मात्रा है। तापमान में वृद्धि के साथ एक विलयन की घुलनशीलता बढ़ जाती है। एक प्रयोग के दौरान एक छात्र सामान्य तापमान पर 350 ग्राम पानी में 50 ग्राम चीनी घोलता है, यानी विलयन होगा 400 ग्राम। किसी विलयन की सांद्रता को द्रव्यमान द्वारा द्रव्यमान प्रतिशत विलेय का द्रव्यमान और पूरे विलयन का द्रव्यमान गुणा 100 के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। The concentration of a solution is the amount of solute present per unit volume or per unit mass of the solution. Solubility of a solution increases with the increase in the temperature. During an experiment, a student dissolved 50 gram of sugar in 350 gram of water at the normal temperature. Concentration of a solution can be expressed by mass by mass percentage as mass of the solute or mass of the solution. यानी 50 upon, uh, 400 into 100. तो इस तरह से आप इसको कर सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 49 देख लेते हैं। निम्न में से कौन विलेय का घटक नहीं है? विलेय, विलायक, परिक्षिप्त प्रावस्था उपरोक्त में से कोई नहीं है। Which is not a component of a solution. तो डिस्पर्स फेज सी है इसका आंसर, डिस्पर्स फेज यानी प्रक्षिप्त प्रावस्था। नेक्स्ट, शर्करा विलयन है ठोस और द्रव का मिश्रण, ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, विलयन की सांद्रता के लिए कौन सा कथन सही है? प्रति इकाई आयतन में मौजूद विलेय की मात्रा, तो यानी कि ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन, उपयोग प्रयोग में छात्र द्वारा निर्मित विलयन की सांद्रता क्या होगी? इसका आंसर है C. What is the concentration of the solution prepared by the student during the above experiment? यानी उसने विलय लिया था 50 ग्राम, टोटल विलयन यानी सॉल्यूशन होगा 400 इंटू दो जीरो से दो जीरो कट गई, 50 को 4 से डिवाइड कर लेंगे तो 12.5 आ जाएगा, तो ये परसेंटेज आ गई है। ठीक, 53, वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। एक विद्यार्थी ने एक धागे का टुकड़ा लिया और उसके एक छोर पर एक पत्थर बांध दिया। दर्शाए चित्र अनुसार उसने धागे के दूसरे छोर को पकड़कर पत्थर को वृत्तीय पथ पर नियत चाल से घुमाया और पत्थर सहित उसे छोड़ दिया। The rate of change of velocity is called acceleration. A student took a piece of thread and tied a small stone at one of its end. He moves the stone to describe a circular path with constant speed by holding the thread at the other end and release it as shown in the given picture. अब प्रश्न देखते हैं, एक्सेलरेशन इज, त्वरण क्या है? एक सदिश राशि है, यानी वेक्टर क्वांटिटी। बी है इसका आंसर। ठीक है, धावक का वृत्तीय पथ पर गमन दर्शाता है। The motion of an athlete on a circular path shows त्वरित गति, एक्सेलरेशन मूवमेंट, त्वरित गति, एक्सेलरेशन मोशन। ऊपर दिए गए गतिविधि में धागे घुमाते वक्त छोड़ने पर वह किस दिशा में गमन करेगा? वृत्तीय पथ के स्पर्शी के अनुदिश सरल रेखा पथ पर सीधा चला जाएगा, along straight line tangent to the circular path. B है इसका आंसर। वृत्तीय गति त्वरित गति है क्योंकि वेग का परिमाण लगातार बढ़ रहा है, गति की दिशा स्थिर रहती है, गति की दिशा लगातार बदल रही है। सी है इसका answer. Direction of motion is changing continuously, इसमें डायरेक्शन चेंज हो रही है इसलिए ये एक्सेलरेटेड मोशन है। Circular motion is acceleration motion because direction of motion is changing continuously. रुधिर एक केस थ्री देख लेते हैं। रुधिर एक संयोजी ऊतक है जिसमें प्लाज्मा नामक द्रव तरल मैट्रिक्स होता है जिसमें आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स निलंबित होते हैं। प्लाज्मा में प्रोटीन, लवण और हार्मोन होते हैं। रुधिर प्रवाहित होता है और शरीर के विभिन्न भागों में गैसों, पोषक तत्वों, हार्मोन और अपशिष्ट पदार्थों का परिवहन करता है। Blood is a connective tissue which has a fluid liquid matrix called plasma in which RBC, WBC and platelets are suspended. The plasma contains protein, salts and hormones. Blood flows and transport gases, nutrients, hormones and waste material to different parts of the body. अब इसके आंसर देख लेते हैं। कौन सी कोशिका हमें प्रतिरक्षा प्रदान करती है? Which cell provide us immunity? तो इसका आंसर है B, W B C, white blood cell.
प्लेटलेट्स मदद करती हैं रक्त का थक्का जमाने में। Blood coagulation, platelets help in blood coagulation. हमारे शरीर में निर्मित कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन रुधिर की किस कोशिका द्वारा होता है? RBC A. Carbon dioxide that produce in our body is transported by which cell of the blood? A RBC. हर संयोजी ऊतक में होता है अदात्री ए, कोशिका आपस में कम जुड़ी होती हैं, यानी matrix and cells are loosely spaced. तो इसका आंसर है डी, ए और बी दोनों। तो इस तरह से आपने sample paper कर लिया। आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।